तो इस टॉपिक को मैं बहुत अच्छे तरीके से डिसकस करूंगा लेकिन उससे पहले मैं बोलूगा कि जिन लोगों ने मेरे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नी किया वो सब्सक्राइब कर ले, लाइक कर ले, नोटिफिकेशन बेल ओन कर ले ताकि आपको रेगुलर ताकि बहुत सारी जनकारी आज आपको मिलने वाली है, तो सबसे पहले टॉपिक पर आते हैं कि जब टीम बनाता है, टीम बनाने में लोगों को मेहनत भी लगता है, लेकिन टीम में लोग रह क्यों नहीं पाता है, टीम क्यों छोड़ चले आते, तो उसका कुछ-कुछ सबसे इस बेसे बाने में लोगों को जो आज हमारे इस बुग बेसिक ट्रेनिंग बहुत जलूरी है, क्योंकि जिए दिन आप उनको जॉइंक कराते हैं, जुझ कराके बिसनस हे अंदर कर नेरे हैं, मिलाते हैं आप उसी के 24 घंटों के बाद आप basic training शुरू करते हैं और basic training उनको clear करें क्योंकि basic training जब उनको मिलता है तो उससे उनकी सारी चीज़े सारा concept जो network marketing को लेकर जो सपना होता है जो वो संजवे होते हैं वो पूरा करते हैं और वो पूरा नहीं होने की वज़ा से भी ल साच एक चोटी सी achievement बड़ी सी achievement लेने के बाद सुरुआत कर देते हैं साथ में देखके इसलिए जरूरी है कि जिस भी लोगों को network marketing में आप लाएं उनका वीजन के लिए कि network marketing क्या है network marketing कोई ऐसी concept नहीं है कि रातो रात आप अमीर हो जाएंगे आपको थ्वार टिकना होगा आपको धैर रखना होगा आपको patience से काम लेना होगा दोनों जी जो को करेंगे आप सही तरीके से तो आप network marketing में वो सपना जो आप चाहते हैं वो पूरा कर सकते तो ये था चौथा topic पाँचवा topic था जो over commitment होता क्या है कि जब हम बहुत लोगों को इस पर वसाय मिलाते हैं business म लोग को क्या करते हैं कि आने से पहले उनको over commitment कर देते हैं मैं हूँ मैं करूंगा मैं सब आपका जितना कुछ है वो सब कुछ आप खुद लेकर over commitment कर देते हैं तो ये 5 topic ऐसे topic है जो अहम topic है जो साहध लोग समझते नहीं है सोचते कि मैंने तो ऐसा कोई गलती ही नहीं किया जिससे कि ये सारी चीज़ों को देखना पड़े 5 topic एहम topic जो मैं बता रहा हूँ ego hut कभी मत करे guest का जिसको आपने business के अंदर में लाया दूसरा कभी भी guest जो है आज वो new generation के guest है आप उनके साथ behavior new generation वाली करिये तीसरा basic concept उनका हमेशा clear करिये और basic training उनका पूरा करिये जरूर जो चीज मैंने बताया उनका reason clear करिये विजन जब clear होगा और पांचवा over commitment कभी भी मत करिये अपने guest के साथ ये 5 गलती आप नहीं करें आपके team के जो लोग जा रहे है वो जाना बंद हो जाएगा और आपके team के अंदर में stability आना सुरू हो जाएगा और आप ये करके देखे और जिनको भी इस पांच चीजों से फायदा मिलता है वो comment के अंदर में comment करें और मुझे बता है कि वाकई में ये 5 वो चीज है जो हम गलती कर रहे थो और आगे सी गलती नहीं करेंगे और जिससे कि आप इस team के अंदर में जितने भी लोग जो जा रहे है वो आपके साथ ट झाल